तो अभी तक हम लोगों ने पढ़ा है कि indicators वो केमिकल सब्सटेंसेस होते हैं जिनमें एसिड या फिर बेस की प्रेजेंस में आकर कुछ चेंज होता है। हम लोगों ने नेचुरली अकरिंग indicators के बारे में भी पढ़ा है। इनके एडिशन में भी कुछ indicators ऐसे होते हैं जो साइंटिस्ट खुद लैब में प्रिपेयर करते हैं और ऐसे indicators को हम लोग बोलते हैं सिंथेटिक indicators. दो सबसे कॉमन और सबसे ज़्यादा यूज होने वाले indicators जो कि लैब में हैं वो हैं फिनोल्फ्थेलिन और methyl orange. Phenolphthalein neutral solution में कलरलेस या फिर ट्रांसपेरेंट होता है और एसिडिक सॉल्यूशन में भी कलरलेस रहता है या फिर उसमें कोई चेंज नहीं होता है, मगर एक बेसिक सॉल्यूशन में फिनोल्फ्थेलिन पिंक कलर में टर्न हो जाता है। और मिथाइल ऑरेंज न्यूट्रल सॉल्यूशन में ऑरेंज कलर रहता है, एसिडिक सॉल्यूशन में रेड कलर में कन्वर्ट हो जाता है और बेसिक सॉल्यूशन में येलो कलर दे देता है। तो ये तो थे indicators जो कि एसिड या फिर बेस की प्रेजेंस में कलर चेंज देते हैं। मगर क्या आपको लगता है कि कलर चेंज के सिवाय भी कोई तरीके का चेंज हो सकता है जो कि एसिड और बेस को डिटेक्ट कर सके? वीडियो पॉज कीजिए, अपने फ्रेंड्स और टीचर के साथ डिस्कस कीजिए। एक और तरीके का change in presence of acid और अ बेस हो सकता है चेंज इन स्मेल या फिर खुशबू। कुछ सब्सटेंसेस एसिड और बेस की प्रेजेंस में आकर के अपने कलर को चेंज करने के बजाय अपनी खुशबू को चेंज कर लेते हैं और ऐसे सब्सटेंसेस को हम लोग बोलते हैं olfactory indicators. Olfactory word का मतलब ही होता है खुशबू से रिलेटेड। और कुछ कॉमनली यूज्ड olfactory indicators का एग्जाम्पल हो सकता है अनियन, वनीला और क्लव। हम सब लोगों को पता है कि अनियन या फिर प्याज की कुछ तो एक स्मेल होती है। अगर तो अनियन आएगा किसी एसिडिक सॉल्यूशन में तो उसकी स्मेल सेम रहेगी या फिर उसमें कोई चेंज नहीं होगा, मगर बेसिक सॉल्यूशन में आने पर अनियन अपनी स्मेल या फिर खुशबू को खो देता है। सिमिलरली वनीला और क्लव के साथ भी होता है। क्लव यूजुअली मीन्स लौंग। वनीला और क्लव को भी अगर तो हम लोग एसिडिक सॉल्यूशन में रखेंगे तो उनकी स्मेल में कोई चेंज नहीं आएगा, मगर बेसिक सॉल्यूशन में वो दोनों ही अपनी स्मेल को खो देते हैं। तो अभी हमने यहाँ पे पढ़ा है दो indicators के बारे में, एक जो कि अपना कलर चेंज करते हैं एसिड और बेस के प्रेजेंस में और दूसरे जो कि अपनी खुशबू को चेंज कर सक-, चेंज कर सकते हैं। आई होप अब आप इनमें से किसी भी को भी यूज करके बता पाएंगे कि अगर तो आपको एक सॉल्यूशन गिवन है तो वो एसिड होगा या फिर बेस होगा।